नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Marwari College Ranchi अपडेट में। तो चलिए आज मैं आपको जो अपडेट करने जा रहा हूँ ये बहुत ही बेसब्री से बहुत दिनों से आप इंतज़ार कर रहे थे। ऐसे स्टूडेंट जो इंतज़ार कर रहे थे कि back log का exam है, क्लियर कब होगा, किस तरह का exam होगा, कब होने वाला है, सारा डिटेल में लेकर के आया हूँ। आज इस वीडियो में मैं बात करूँगा, एक एक पॉइंट पे बात करूँगा ताकि आपको कहीं भटकने की ज़रूरत ना पड़े, कहीं भी आपको किसी भी तरह का डाउट ना रह जाए। और ge paper, सबसे पहली बात मैं ये कन्विंस करना चाहूँगा कि ge paper से रिलेटेड जो स्टूडेंट का examination छूट गया था उनके लिए ये खास और सुनहरा मौका है। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। जो मेरे चैनल पे पहली बार आए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हर तरह का अपडेट आपको मिलता रहे। डिस्क्रिप्शन में नीचे में आपको WhatsApp ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप चाहें तो आप उस पर ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हर तरह का छोटा बड़ा अपडेट आपको तुरंत मिलता रहे। तो चलिए मैं बात करना चाहूँगा जी यूजी का। तो यूजी का बात करें तो 2017 से लेकर के 2021 तक के जो सेशन के स्टूडेंट हैं यूजी के, उनके लिए, और पीजी की बात करें तो 2018 से लेकर के 2022 तक के जो स्टूडेंट हैं उनका अगर किसी भी सेमेस्टर में बैक लगा है तो उनके लिए खास मौका है और वन टाइम examination है, स्पेशल examination कंडक्ट कराया जा रहा है और वन टाइम examination दिया गया है, मतलब कि स्पेशल exam सिर्फ एक टाइम लिया जाएगा, इसके बाद आपको मौका नहीं दिया जाएगा। तो आपके लिए करो और मरो का ये उदाहरण आ जाता है। तो इस पर आप मिस ना करें तो सबसे बेटर होगा, ये मेरे सजेशन रहेगा आपके लिए। दूसरी बात मैं ये करना चाहूँगा कि ge paper से रिलेटेड कि दो जो स्टूडेंट 2017 से लेकर के 20 और 18 से 21 के जो नॉन रेगुलर स्टूडेंट थे, मतलब कि नॉन वोकेशनल स्टूडेंट थे, उनके लिए जो स्टूडेंट एक exam दिए थे दूसरा exam नहीं दे पाए, सेमेस्टर फोर तक exam देना था, तो आप अगर नहीं दे पाए या एक भी exam नहीं दे पाए तो अभी आपके पास मौका है, आप फॉर्म भर के उसके लिए examination दे सकते हैं। तो अभी मैं बात करना चाहूँगा तो सेमेस्टर वन, थ्री और सेमेस्टर फाइव का जो पेमेंट होने वाला है, इसके लिए ऑनलाइन पेमेंट पहले करना होगा, उसके बाद में आपका एडमिट कार्ड आएगा और examination होगा। तो टेंटेटिव डेट भी मैं बता दूँ दूँगा अभी आपको नोटिस के जरिए, नोटिस में क्या निकाला गया वो भी क्लियर कर दूंगा। तो ये जो आपका ऑड जो चल रहा है सेमेस्टर वन, सेमेस्टर थ्री, सेमेस्टर फाइव का, तो इन लोगों का जो है पेमेंट पहले होगा। उसके बाद में जो इवेंट वाले होते हैं जैसे कि सेमेस्टर टू, सेमेस्टर फोर, सेमेस्टर सिक्स, इसी तरह से जो आपका ऑड इवेंट, ऑड और इवेंट वाला जो है, तो इवेंट वाले का जो है बाद में पेमेंट होगा। तो पेमेंट का प्रोसेस क्या होगा वो नोटिस के जरिए मैं दिखाना चाहूँगा। और दूसरी थिंग मैं ये बताना चाहूँगा कि जो ge paper में मिस किए हैं एक भी पेपर, आपके पास खास मौका है, इसके बाद फिर examination नहीं होने वाली है। पहले मैंने आपको बताया था अपडेट में कि आपका आ, हो सकता है कि examination हो या ना हो, लेकिन ये आपका स्पेशल वन टाइम examination है जिसमें आप ge paper भी क्लियर कर सकते हैं, आपका जो back log पेपर है वो भी क्लियर कर सकते हैं। तो ये खास मौका है, ये अवसर को गवाइएगा नहीं। और किसी भी तरह का अपडेट होता है उसके लिए मैं रेगुलरली आपको अपडेट करता रहूँगा, बने रहेंगे। अभी मैं नोटिस के जरिए बताना चाहूँ ताकि आपको एग्जैक्ट डेट पता चले और एग्जैक्ट सेमेस्टर पता चले और उसका सेशन पता चले, ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो आप देखिए इस चीज़ को। दोस्तों, जो ये नोटिस निकल करके आया है, जो एक बारह दो हज़ार तेईस को निकल के आया है, जिसमें नोटिस में साफ साफ दिया गया है जितने भी स्टूडेंट हैं जो यूजी और पीजी के हैं और back log है सेशन दो हज़ार सत्रह बीस, अठारह इक्कीस, उन्नीस बाईस और बीस तेईस फॉर यूजी ऑफ सेमेस्टर वन, थ्री और फाइव, और पीजी के जो हैं अठारह से बीस, उन्नीस से इक्कीस और बीस से बाईस, तो उनका जो सेमेस्टर होगा सेमेस्टर वन और सेमेस्टर थ्री, उनका जो है फॉर्म फिलअप जो हो रहा है वो स्पेशल वन टाइम examination, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, आप देख लेंगे अच्छे से। स्पेशल वन टाइम examination मतलब एक बार ही examination होगा। ये जो है इसका फॉर्म फिलअप आपका कब से स्टार्ट होगा, तो चार बारह दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा। तो चार बारह दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा फॉर्म फिलअप आपका। फॉर्म फिलअप कहाँ से करेंगे, मारवाड़ी कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट से करेंगे। तो उसके लिए जो भी होगा डिटेल मैं बता दूंगा आपको। तो यहाँ पे जो है कि आपका सेमेस्टर वन, थ्री और फाइव का जो है यूजी पीजी का है बात, तो इस पे जो है कि आपका चार बारह दो हज़ार तेईस से आपका फॉर्म फिलअप होगा मारवाड़ी कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट से, वहाँ पे आ जाएगा किस तरह से आपको करना है। उसके बाद में सेम जितने भी ये हैं, जितने स्टूडेंट हैं, ये तो आपका सेमेस्टर वन से लेकर के सेमेस्टर फाइव तक का है, लेकिन उसके बाद में आपको फिर से फॉर्म फिलअप करना है, वो है सेमेस्टर आपका टू, फोर और सिक्स के लिए। पीजी के बात करें तो टू और फोर ही सिर्फ होगा, उनको यूजी और पीजी back log जो है उनको फॉर्म नौ बारह दो हज़ार तेईस से फिलअप होगा। तो नौ मतलब कि आपका जो है अगर सेमेस्टर वन में सिर्फ है तो सेमेस्टर वन का देख लीजिए कब होगा आपका, चार बारह से स्टार्ट हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपका सेमेस्टर टू में है या सेमेस्टर फोर में है या सेमेस्टर सिक्स में है तो नौ तारीख से आपका फॉर्म फिलअप होगा। तो दोनों मतलब कि सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर सिक्स तक आपका फॉर्म फिलअप कब तक होगा, नौ बारह, नौ बारह से स्टार्ट हो जाएगा और चार बारह, चार बारह से। तो जो है ऑड वाले चार बारह से अपना कर लेंगे और इवन वाले जो है नौ बारह से। अगर मान लीजिए आपका दोनों में है, मान लीजिए सेमेस्टर वन में भी है सेमेस्टर टू में भी है, तो आपको चार तारीख से पेमेंट जो होगा उसमें भी करना होगा और नौ तारीख से जो पेमेंट होगा उसमें भी करना होगा। यहाँ तक कि पेमेंट आपका हो जाएगा, जब तक आप पेमेंट नहीं करेंगे आप exam में नहीं बैठ पाएंगे। तो पेमेंट जब हो जाएगा उसके बाद में आप exam में बैठने के लिए अलाउ होगा, उसके लिए एडमिट कार्ड भी निकलेगी। टेंटेटिव डेट जो है examination का तो वो है उन्नीस बारह दो हज़ार तेईस से लेकर के सत्ताईस बारह दो हज़ार तेईस। आपका जो ये जो आपका exam होने वाला है तो 19 से लेकर के 27 के बीच में आपका examination होगा। तो खास बात को याद रखिए, गांठ बांध करके समझ लीजिए, इसके बाद में ये दोबारा मौका नहीं मिलने वाला है। अगर किसी तरह का मिस कर रहे हैं तो वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिए, दिक्कत होती है आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूँगा आपका हेल्प करने का। बहुत बहुत धन्यवाद।